हेलो फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल। मैं सार्थक शुक्ला आप सभी का स्वागत करता हूँ shipra Tire coaching classes पर। YouTube channel study with shipra Tire. दोस्तों स्वागत है आप सभी का। फ्रेंड्स, जिसने भी हमारी अभी तक पुरानी क्लासेस नहीं देखी हैं लाइव, वो देख लें। हम लाइव क्लास के आगे की क्लास ही कंटिन्यू कर रहे हैं दोस्तों। आज हमारा टॉपिक रहेगा यूनिट डिजिट। दोस्तों आप सभी को पता है इकाई अंक के बारे में, है ना दोस्तों। अब दोस्तों आज तो हम पढ़ेंगे इकाई अंक के बारे में। सबसे पहले तो मैं आप लोगों के सामने लिख देता हूँ इकाई अंक यूनिट डिजिट। यूनिट डिजिट का हमारा आज का लेक्चर रहेगा दोस्तों, है ना फ्रेंड्स। यूनिट डिजिट को हिंदी में बोलते हैं इकाई अंक, इकाई अंक। अब सबसे पहले ये इस तरीके के क्वेश्चंस कैसे आएंगे सर, क्या होगा, इससे पहले आप लोग सवाल करो, मैं आप लोगों को पहले ही बता देता हूँ कि मान लीजिए, मान लीजिए आपसे बोला जाए कि टू की पावर टू फोर्टी थ्री है और अगर इसको सॉल्व किया जाए तो आखिरी में जो भी आंसर निकलेगा उसका आखिरी का अंक क्या होगा, ये आपसे पूछा जाएगा। एग्जाम में इसी तरीके क्वेश्चन आते हैं कि find the unit digit. Unit digit मतलब क्वेश्चन ये दिया रहेगा, आपसे बोला जाएगा कि अगर इसको पूरे को सॉल्व किया जाए टू की पावर टू फोर्टी थ्री यानी कि टू को टू फोर्टी थ्री बार इंटू किया जाए तो आखिरी में जो आंसर निकलेगा उसके आखिरी में क्या यूनिट डिजिट होगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। आपको समझ में आ गया कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आपको आप पढ़ करने हैं, देखने हैं। तो चलिए इसके लिए दोस्तों पहले आपको कुछ रूल्स फॉलो करने होंगे। तो तीन रूल हैं, मैं आपको लाइन वाइज तीनों रूल बताता जाता हूं ताकि आपको किसी प्रकार की कंफ्यूजन ना हो। और वीडियो को आखिरी तक देखिएगा दोस्तों, और पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जितने भी नए बच्चे हमारा चैनल देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स। चलिए यूनिट डिजिट में कितने रूल हैं सबसे पहले तो, तो फ्रेंड्स रूल की बात करें तो रूल है वन, टू और थ्री। कितने दोस्तों? तीन रूल। कितने रूल की आपको याद करने पड़ेंगे? तीन रूल आपको याद करने पड़ेंगे। ठीक है, अब सभी संख्याओं को यूनिट डिजिट सबसे पहले बात करें तो यूनिट डिजिट कहाँ से कहाँ तक होगी दोस्तों? हाँ, यूनिट डिजिट कहाँ से कहाँ तक होगी? ज़ीरो से लेकर नाइन तक यूनिट डिजिट होती है, क्योंकि दस जो होगी वो यूनिट डिजिट नहीं, वो नंबर में बदल जाती है। ठीक है, तो ज़ीरो से लेकर नाइन तक यूनिट डिजिट होती है। अब आगे देखें तो रूल नंबर वन, ठीक है दोस्तों, रूल वन, हम रूल वन की बात करते हैं तो रूल वन में ज़ीरो से लेकर नाइन तक के कौन-कौन से नंबर लेने हैं आपको, वो हैं ज़ीरो, वन, फाइव और सिक्स। आप लोग कॉपी में दोस्तों लगातार लिखते जाना और अगर जल्दी हो रहा हो तो फ्रेंड्स वीडियो को पॉज करके पहले ज़रूरी लिखते जाना, क्योंकि ये ज़रूरी है कि आप लाइन वाइज सारी चीज़ें लिखते जाएं, नहीं तो आपको बहुत सारी चीज़ें दोस्तों किसी की भी हो समझ में नहीं आएगी, है ना। तो लाइन वाइज इन सब चीज़ों को लिखते जाना। जैसे रूल वन लिखा है, रूल वन किस इकाई अंक के लिए, जिसमें ज़ीरो वन फाइव सिक्स। अब आप कंफ्यूज होंगे कि ज़ीरो वन फाइव सिक्स का इस्तेमाल कैसे और कहाँ होगा। दोस्तों देखो, मान लो ये मैंने यहाँ पर ट्वेंटी वन लिखा और ट्वेंटी वन की पावर टू थ्री वन लिखा, क्या लिखा, टू थ्री वन, है ना। ये जो रूल्स है ना, ये जैसे वन है तो ये वन यहाँ आएगा, फाइव है तो फाइव इस गोले में आएगा, सिक्स है तो सिक्स इस गोले में आएगा। ये होगी आपकी यूनिट डिजिट, ठीक है। इसको सॉल्व करने पर जो आंसर आएगा वो फाइंड करना होता है कि यहाँ पर जो आखिरी अंक है, जैसे कि आप मान लो कि इसका जो, मान लो फॉर एग्जांपल कि इसका कोई आंसर आ रहा है, सिर्फ एक एग्जांपल ले रहा हूँ दोस्तों कि एक एग्जांपल में इसका आंसर आ रहा है टू फाइव सिक्स, है ना। तो आपको ये सिक्स वाली वैल्यू पता करनी होती है कि सिक्स वाली वैल्यू कैसे आएगी। तो मैं आपको शॉर्ट में याद करवा दूंगा दोस्तों कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि अगर किसी की unit digit zero one five six है तो उसकी इकाई अंक क्या होगा आंसर का, भले ही उसकी घात कुछ भी हो, उसकी पावर कुछ भी हो, आपका आंसर क्या होगा सॉल्व करने पर, ये मैं आपको बताऊंगा आज। चलिए दोस्तों तो शुरू करते हैं। रूल नंबर वन हम जैसा कि पढ़ रहे थे, ज़ीरो वन फाइव और सिक्स के लिए होता है, ठीक है। अब आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, इनकी पावर कुछ भी हो, एक्स वाई जेड कुछ भी हो, आंसर ज़ीरो वन फाइव और सिक्स ही आएगा इसका यूनिट डिजिट, इसका याद रखिएगा दोस्तों। अंदर अगर पच्चीस है तो यूनिट डिजिट यहाँ पे क्या है, फाइव है ना, तो आंसर फाइव ही होगा। यदि यदि यूनिट डिजिट यहाँ पर सिक्स हो, यहाँ पर सिक्स हो तो आंसर क्या होगा, सिक्स ही होगा, चाहे पावर कुछ भी हो, हमें उससे कोई लेना देना नहीं। यहाँ यूनिट डिजिट अगर ज़ीरो वन फाइव सिक्स हो तो आपका यूनिट डिजिट में आंसर क्या होगा, ज़ीरो वन फाइव सिक्स। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ पहला रूल आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, आसान था, है ना, बहुत ही आसान रूल था। अगला बात करते हैं हम रूल नंबर टू की, ठीक है। हाँ, रूल नंबर टू की बात करेंगे दोस्तों। लिखते जाना दोस्तों, बहुत आसान है, है ना, जिसने भी सीख लिया उसको समझ में आ जाएगा कि कैसे करना है। रूल टू में अपन ज़ीरो वन फाइव सिक्स तो रूल नंबर वन में पढ़ चुके हैं, अब आएगा रूल नंबर टू में चार और नौ, जिसकी यूनिट डिजिट चार हो या नौ हो, ठीक है, जिसकी यूनिट डिजिट चार हो या नौ हो, ठीक है, इसके बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे।
चलिए तो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, यदि इकाई अंक चार हो, इकाई अंक चार हो, है ना, मान लीजिए कि ये चौदह है, तो यहाँ इसमें इकाई अंक क्या हो गई, इसमें इकाई अंक क्या हो गई, चार हो गई, है ना। तो यदि इकाई अंक चार हो और उसकी पावर जो है वो इवन नंबर हो, यानी कि सम संख्या हो, क्या हो दोस्तों, सम संख्या हो। सम संख्या क्या होती है, दो चार छः आठ, है ना, दो चार छः, है ना, यही होती है ना सम संख्या। अगर इसकी पावर इवन नंबर है यानी सम संख्या हो, और एग्जाम्पल भी बता दिया कि कौन कौन सी होती है सम संख्या, दो चार छः आठ, है ना, ये होती है सम संख्या। अगर हो तो इसका इकाई अंक का आंसर आएगा छः। क्या आएगा दोस्तों, छः। ये आपको कॉपी में लिख लेना है, ठीक है दोस्तों। बड़े ही आसान तरीके से समझा दिया है कि किसी भी संख्या का इकाई अंक अगर चार हो और उसकी पावर जो है वो सम संख्या है, यानी इवन दो चार छः, यानी ज़रूरी नहीं कि उसकी पावर में सिर्फ दो चार छः हो। अगर 552 है तो उसकी पावर का आखिरी क्या आ रहा है, टू आ रहा है। अपने को यूनिट डिजिट देखनी है ना। मैं अभी क्वेश्चंस करवाऊंगा जब आपको अगली क्लास में, तो दोस्तों आप लोगों को बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा कि ये कैसे होगा। अभी आप सिर्फ रूल समझिए कि रूल्स क्या होते हैं, ठीक है। तो ये तो आपको समझ में आ गया कि अगर चार की इवन पावर हुई तो आंसर आपको छः लगाना है, बिना सोचे समझे आंख बंद करके आंसर लगा देना, ठीक है दोस्तों। हाँ, अब आगे देखते हैं कि अगर मान लीजिए फिर से चार में ले, यही एग्जाम्पल ले रहा हूँ, अगर इसका पावर जो है वो ऑड हो जाए, और ऑड क्या होती है दोस्तों, एक तीन पाँच सात, ये सब क्या है, ये ऑड नंबर से दोस्तों। ऑड नंबर मतलब विषम संख्या। अगर ऑड नंबर हो तो इसका आंसर क्या होगा, सीधे सीधे आपको क्या लगा देना है, चार ही लगाना है बस। अगर इवन नंबर हो जाए आपकी पावर तो छः लगाना है, अगर ऑड है सब पावर चार की तो आपका आंसर सीधे सीधे क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। इसी प्रकार से, इसी प्रकार से दोस्तों आपको नौ का भी देखना है। मान लीजिए मैंने नौ सौ उन्नीस कर दिया, नौ सौ उन्नीस की पावर इवन नंबर है, क्या नंबर है, इवन नंबर है, कैसी है, इवन नंबर है। तो यहाँ पे यूनिट डिजिट क्या है, नौ है। अगर इवन नंबर, इवन नंबर मैं फिर से लिख देता हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, दो चार छः, है ना। तो अगर इवन नंबर में उसकी यूनिट डिजिट आखिरी में दो चार छः आ रही है तो सीधे सीधे इस पूरे आ, इस पूरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, इस पूरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा एक, यानी इसकी इकाई अंक क्या आएगी, एक आएगी अगर इवन है इसका पावर तो। और सेम टू सेम जैसे अपन लोगों ने अभी चार के इसमें देखा कि अगर नौ की पावर ऑड नंबर है, ऑड यानी विषम, विषम मतलब एक तीन पाँच सात, है ना, अगर ये है तो इसका आंसर सीधे सीधे नौ ही होगा। जैसे चार का चार ऑड नंबर अगर उसकी पावर है तो चार का चार तो नौ का नौ होगा, ठीक है। ये था रूल नंबर।
रूल नंबर थ्री, जैसा कि आप देख चुके हैं, मैं पहले आप लोगों को बता देता हूँ, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओ कि ये क्या कर दिया सर ने। ठीक है, मैं बता देता हूँ। रूल नंबर वन में हम लोगों ने पढ़ लिए हैं, क्या क्या पढ़ लिए हैं, ज़ीरो, एक, पाँच और छः के बारे में, है ना। ठीक है, रूल नंबर ये था वन। अब रूल नंबर टू में हमने क्या पढ़ा है, चार और नौ के बारे में। अब रूल नंबर थ्री, जब मैंने आप लोगों से पहले ही बोल दिया था कि तीन ही रूल हैं, तो तीन रूल में बची हुई संख्या जो भी होंगी वो आ जाएंगी दो, तीन, सात और आठ। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे दो, तीन और सात और आठ के बारे में। ठीक है दोस्तों, चलिए तो शुरू करते हैं। अब यदि, यदि चलो मैं लिख देता हूँ सामने, आप लोगों का कोई कंफ्यूज ना हो जाओ कि रूल नंबर थ्री है। यदि यूनिट डिजिट, यदि यूनिट डिजिट, इसके क्वेश्चन करवाऊंगा ना दोस्तों आपको, और अगर आपने ये एक बार पढ़ भी लिया ना तो आप लोगों को बहुत अच्छे से आ जाएगा कि कैसे करेंगे। यदि यूनिट डिजिट तीन, दो, तीन, सात, आठ हो तो, हो तो क्या करेंगे दोस्तों। देखो मान लो फॉर एग्जाम्पल कि उसकी पावर जो भी होगी ना फ्रेंड्स, तो आप लोगों को जब भी दो, तीन, सात, आठ की इकाई हो, जैसे कि एग्जांपल लेके समझाता हूँ आपको, ऐसे समझ में नहीं आएगा। मैंने लिया बत्तीस की पावर दो सौ तिरसठ, क्या लिया दोस्तों, थर्टी टू की पावर टू सिक्सटी थ्री। अब देखो इधर इकाई अंक क्या है, दो है। आपको क्या करना पड़ेगा, जो इसकी पावर है ना, इसको चार से डिवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, तो चलो मैं शुरू करता हूँ। इसको चार से डिवाइड करना, इसकी पावर थी क्या थी दोस्तों, टू सिक्सटी थ्री थी। क्या थी, टू सिक्सटी थ्री। मैं एक बार फिर से ढंग से लिख देता हूँ दोस्तों आपके सामने। इसको चार से विभाजित करना है मेरे को टू सिक्सटी थ्री को। ठीक है, तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, आपका बच्चा ट्वेंटी थ्री। ठीक है, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, आपका नीचे बचा थ्री। तो फ्रेंड्स जो ये नीचे बच रहा है ना, अपन ने क्वेश्चन क्या लिया था, टू थर्टी टू की पावर टू सिक्सटी थ्री है ना, यही क्वेश्चन लिया था ना अपन ने। तो ये जो नीचे थ्री बच रहा है ना, अब ये टू की नई पावर हो जाएगी, यानी कि अब आपका आंसर क्या आ जाएगा, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, ये आपका आंसर होगा। ठीक है, मैं आपको और एक और बार समझा देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अभी अपन को किस चीज़ चीज़ का रूल पढ़ रहे हैं दोस्तों, दो, तीन, सात और आठ का। अभी मैंने दो का एक बार समझा के दिखाया है, अब मैं एक बार एट वाले का यूनिट डिजिट लेके आपको समझाता हूँ। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल सेवेंटी एट का मैंने बोला कि इसकी पावर है टू सिक्सटी एट। क्या बोला मैंने कि सेवेंटी एट की पावर है टू सिक्सटी एट, अठहत्तर की पावर है, घात है दो सौ अड़सठ। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि ये जो पावर है ना, इसको डिवाइड करना है चार से। ठीक है, तो चलिए शुरू कर देते हैं। टू टू सिक्सटी एट को आप चार से डिवाइड कीजिए, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी एट बचा, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट। अब फ्रेंड्स यहाँ तो ज़ीरो बच रहा है, यहाँ तो ज़ीरो बच रहा है। अब क्या करेंगे, ये यहाँ तो ज़ीरो बच रहा है, अब क्या करोगे आप बताइए। तो दोस्तों जैसे कि आखिरी में ज़ीरो बच रहा था, तो अब 78 की नई पावर क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। क्या हो जाएगी, ज़ीरो। अब फ्रेंड्स एक चीज़ का ध्यान रखना, कभी भी किसी नंबर की पावर जो होती है वो ज़ीरो नहीं होती है, है ना, कभी भी किसी नंबर की पावर ज़ीरो नहीं होती है। तो 78 की अब नई पावर क्या लिखें, क्या लिखें, तो हमने 4 से डिवाइड किया है हर एक चीज़ को, तो आपका आंसर यहाँ पर होगा 4। अब फ्रेंड्स 8 की पावर आई है 4, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो इसको सॉल्व करेंगे तो आप कैसे सॉल्व करोगे इसको, eight into eight into eight into eight. अब इतने बड़े को सॉल्व करने बैठेंगे सर तो बहुत टाइम लग जाएगा, और अपने को तो सिर्फ यूनिट डिजिट यानी इकाई अंक चाहिए आखिरी की। तो फ्रेंड्स इस 8 को इंटू कर दो और इस 8 को इंटू कर दो, तो एट एट हो जाएगा सिक्सटी फोर, ये एट भी हो जाएगा सिक्सटी फोर। अब friends sixty four into sixty four तो बहुत लंबा हो जाएगा। फ्रेंड्स हमको सिर्फ यूनिट डिजिट से मतलब है, तो यूनिट डिजिट क्या होती है, आखिरी की। तो आखिरी आखिरी को इंटू कर दो तो फोर फोर हो जाएगा सिक्सटीन, यानी कि आपका आखिरी में क्या आएगा, सिक्स आएगा, आपका आंसर हो जाएगा सिक्स। ठीक है दोस्तों, हाँ अब मैं आप लोगों को फिर से एक बार और बता देता हूँ, रूल नंबर वन में क्या था दोस्तों, रूल नंबर वन में था ज़ीरो वन फाइव और सिक्स के बारे में कि अगर इनकी यूनिट डिजिट कुछ भी हो, इनकी यूनिट डिजिट कुछ भी हो तो क्या होगा फ्रेंड्स, आंसर क्या हो जाएगा, ज़ीरो वन फाइव सिक्स ही आएगा। रूल नंबर टू में क्या था, चार और नौ। चार और नौ में क्या था दोस्तों, चार और नौ में ये था कि अगर इवन हुआ तो चार का छः हो जाएगा और नौ का एक हो जाएगा, और अगर दोनों के ऑड हैं, उनकी पावर जो है वो ऑड है, तो चार का चार रहेगा, नौ का नौ रहेगा। तीसरे वाले रूल में हमने क्या पढ़ा था दोस्तों, दो तीन सात और आठ के बारे में कि इनकी पावर यानी घात को चार से विभाजित करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा, और जो भी नया रिमाइंडर बचेगा वो उस नंबर का नया पावर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों आपने आखिरी तक इस वीडियो को देखा है। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए कोई वीडियो बनाएं किसी कंटेंट के ऊपर तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे इसे ही और भी वीडियोस आपके मोबाइल पर डायरेक्ट मिले। थैंक यू फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल।